कॉलेज का पहला दिन है तो चलो मम्मी को बता देता हूँ हलो मम्मी मैं कॉलेज जा रहा हूँ साम तक आउंगा ठीक है बेटा अराम से जाना लो मेरे धन्यों भी तयार है तो चलो इससे चलता हूँ और आस तो कॉलेज में बहुत सारी लड़कियों लड़के आएंगे मज़ आजाएगा आज अरे ये तो रोहन सोहन की बाइक लगती है नहीं आली चलो छोड़ो यार कॉलेज का टाइम हो रहा है लो कॉलेज भी खतम हो गया और मेरे को काफी जोरो से फूंक लगी है तो चलो मैं चलता हूँ घर की तरफ यार ये बाइक वाले अभी नहीं गए लगता है यार आज जब पापा ऑफिस से आएंगे तो मैं उनसे न्यू बाइक खरीदने के लिए बोलूगा है मेरे सभी दोस् लग रही है बता नहीं यार मेरे पापा कब मेरे लिए बाइक लेंगे अरी तिल्लू बेटा यहां क्या कर रहा है अरे राकेश फिंटू ये तुम्हारी बाइक है क्या और क्या तिल्लू इसके पापा ने इसको हाया पुसा गिफ्ट की है इसके बशरे पे अरे भाई तू अभी किसे रहा है जिसके पापा इसके लिए एक बाइक भी ने खरी सकते साल अभी वी साइकल से चलता है तो स्कूल का बच्चा है जाबे निकल यहां से तरी आवकात के बाहर है आया भूसा देखा मत कर साली अमीर दोस्तों लोग गोड़ा सा क्या बाइक मिलगी अपने पुराने दोस्तों को बूल जाते हैं लोग घर भी पहुच गया चलो ममी को बापा को बुला कर आज उसे बाइक के लिए पूछी लेता हूँ ममी पापा बाहर निकलो अरे क्या हुआ क्यों गलाफ वाड़ वाड़ के चिला रहा है अरे पापा मेरे सभी दोस्तों के पास बाइक है और कन्या बठड़े भी है तो गिफ्ट में मेरे को एक बाइक दिला दो ना सुनते हुझ जी साहब जादे को बाइक चाहिए नंबर तो इनके आते नहीं है और लेकर मार्केट में घूमेंगे कुछ नहीं मिलेगा तुम्हें जाकर घर के अंदर पढाई करो इसके बार में मेरे को दुबारा बात नहीं चाहिए यार मेरे ममी पापा अच्छे आपको अमेरे प्यार नहीं करते जो महाँ उता चिला कर दो नहीं मनाओं गा अरे अरे टिलू बेटा रुको हैपी बाठ टो डेग हां थाइंक्क्यों एंटी जी चलता हूँ भाई अरे संतोस यहाँ क्या अरे चुप हो जाए जो साइकल से चलता है मैंसे बात नहीं करता मेरे पापा मम्मी के वज़े से सभी मेरे को ताना मारते हैं अरे बेटा सुपे से कहा है तू जल्दी से तरी फोन पे एक लोकेशन भीजा है वहाँ पर आजा एक गौद बड़ा गिफ्ट है अरे बेटा पहुच गया उस वाले सोरूम के पास चलो मैं आता हूं तब कुछ बताता हूं तुमें जिसके बाद मैं इस वाले सो रूम के पास पहुंच गया और उतर कर देखता हूँ वाई ये तुम्हाया भूसा की सो रूम है कितनी ज्यादा मस्त लग रही है यार लेकिन ये अपनी किस्मत पे कहा सप्राइस बंटी सप्राइस बंटी बेटा मतलब की हम दोनों तुम्हारे ममी पापा तुम्हारे पड़डे पे तुम्हें एक खाया भूसा गारी गिफ्ट कर रहा हूँ अरे टेलू बेटा हमने कल क्या मजाक किया तुम तु सीरियस होकर घरी छोड़ दिये बलकि हम दोनों तुमें सप्राइज देना चाहते थे लेकिन तुम थोड़ी ना समझोगे अच्छा पापा सॉरी लेकिन क्या मैं इस खाया भुसा की एक राइड लेकर आऊ मा बेटा तुम्हारी लिए ही तो खरीदी है जाओ सीधा खर चली जाना पेमेंट हम करके आते हैं याहू अब तक यह मेरी बेस्ट गिफ्ट है मैं इसे सम्हाल के रखूंगा और अच्छे से पढ़ाई करूंगा और साथ ही कॉलेज में मेरा कोई मजाक नहीं उड़ा पाएगा पाकी मेरे भाई अगर तुम्हें वीडियो जरा से में पसंद आये हो तो लाइक सुस्क्राइब कर दिना हो